YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो आपको बता दें, हरियाणा नगर निगम चुनाव के लिए मतदान शुरू हो गए हैं और हमारे सहयोगी ने भी जैसे वहां पर एक मेयर प्रत्याशी से बात की है, लेकिन फैसला तो 19 दिसंबर को ही होगा और तभी पता चल पाएगा। तो यहां पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे। तो आपको बता दें, हरियाणा में पांच नगर निगम चुनाव को लेकर मतदान शुरू हो गए हैं। सुबह साढ़े सात बजे से ही मतदान शुरू हो गए हैं, आपको बता दें, और मतदाता मतदान केंद्र में पहुंच गए हैं और अपने अपने मतदान का इस्तेमाल किया जा रहा है। और आपको बता दें, चुनाव को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम चुनाव को लेकर किए गए हैं ताकि किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। तो सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम मतदान केंद्र पर किए गए हैं। hisar में बीस वार्डों में दो सौ चार पोलिंग बूथ बनाए गए हैं।
तो आपको बता दें कि हरियाणा में पाँच नगर निगम चुनाव को लेकर सुबह से मतदान शुरू हो गए हैं और भीड़ जुटनी शुरू हो गई है। मतदाता मतदान केंद्र पहुंचकर मतदान देना शुरू कर दिया है। हमारे संवाददाता विकास बिश्नोई hisar से हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो उनसे जानते हैं कि मतदान को लेकर मतदाता मतदान केंद्र पहुँच चुके हैं और किस तरह का माहौल अभी वहाँ पर बना हुआ है। जी विकास बिश्नोई। तो आपको बता दें कि सुबह से ही मतदान शुरू हो गए हैं। आपको बता दें मतदाता मतदान केंद्र पर पहुँच गए हैं और सभी अपने अपने मतदान का इस्तेमाल कर रहे हैं। अपनी इच्छा के अनुसार मेयर प्रत्याशियों के लिए अपने मतदान का इस्तेमाल किया जा रहा है और सभी पुख्ता इंतजाम हालाँकि वहाँ पर किए गए हैं और भीड़ जुटनी भी शुरू हो गई है, क्योंकि सुबह साढ़े सात बजे से ही मतदान शुरू हो गए हैं, जिसको लेकर अब देखा जा सकता है कि पोलिंग बूथ पर भीड़ जुट गई है और आप देख सकते हैं कि सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, जवान तैनात कर दिए गए हैं ताकि भीड़ का माहौल होते होते परिस्थितियाँ ना बिगड़े। सभी इंतजाम इसीलिए प्रशासन के द्वारा किए गए हैं। प्रशासन ने भी अपनी कमर कसनी शुरू कर दी है ताकि किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। और हरियाणा में पाँच नगर निगम चुनाव को लेकर ये वोटिंग शुरू हो गई है सुबह साढ़े सात साढ़े सात बजे से, आपको बता दें। और मतदान केंद्र में मतदाता अपने मतदान के लिए पहुँच चुके हैं। अब देखना ये रहेगा कि जितने भी मेयर प्रत्याशी हैं उनकी किस्मत का फैसला तो मतदान के बाद ही होगा, जो कि 19 दिसंबर को होना है। तो आपको बता दें, उसी को देखकर देखना ये रहेगा कि अब मतदाता अपने मतदान का इस्तेमाल किस तरह से करते हैं और किसे जीत दी जाती है। तो हमारे संवाददाता विकास बिश्नोई हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं hisar से, तो उनसे जानते हैं कि मतदान केंद्र में मतदाता अपने मतदान के लिए पहुँच चुके हैं, किस तरह का अभी वहाँ पर माहौल बना हुआ है। जी विकास बिश्नोई।
देखिए अर्चना, इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर दो के बूथ नंबर दस के ऊपर और लगभग लगभग एक घंटे और दस मिनट का वक्त हो गया है, लेकिन यहाँ अभी दो से तीन मतदाता पहुँचे हैं। उसके पीछे की वजह ये है कि एक तो सुबह का वक्त है और यहाँ पर ठंड ज़्यादा है और दूसरी बात कि 204 बूथ बनाए गए हैं और 204 बूथ को अगर हम डिवाइड करते हैं वोटर्स के हिसाब से तो करीब करीब 500 वोट यहाँ पर पोल होने हैं, यानी कि कुल 500 वोटर्स हैं अगर बूथ नंबर 10 की बात करें। एक पूरे दिन का वक्त है तो लोग थोड़े आराम से घर से निकलना चाहते हैं क्योंकि ठंड ज़्यादा है और वैसे भी नगर निगम का चुनाव है तो क्योंकि एक जो वॉलेंटियर होते हैं किसी भी पार्टी के या जो मेयर मेयर के प्रत्याशी हैं या जो पार्षद हैं वो अभी यहाँ पर थोड़ी देर पहले पहुँचे थे। अब लोगों को वो लेकर आएँगे, तमाम तरह की सुविधाएँ यहाँ पर उपलब्ध करवाई गई हैं, उनको घर से लेकर लाया जाएगा, उन्हें घर वापस छोड़ा जाएगा। अर्चना।
जी तो जैसे कि विकास बिश्नोई हमारे साथ hisar से लाइव जुड़े हैं, उन्होंने बताया कि मतदान केंद्र में अभी मतदाता नहीं पहुँच पाए हैं क्योंकि ठंड भी एक कारण रहा है और साथ ही साथ 204 बूथ बनाए गए हैं तो 500 वोटर्स की वहाँ पर भीड़ रह सकती है। तो ये शायद आगे समय बढ़ता जाएगा तो मतदान केंद्र पर मतदाता जुटने शुरू हो जाएँगे और अपने मतदान का इस्तेमाल किया जाएगा। तो आपको बता दें कि मतदान केंद्र पर हमारे साथ विकास बिश्नोई जुड़े हैं। तो hisar से हमारे साथ जैसे कि विकास बिश्नोई जुड़े तो उनसे जानते हैं कि एक बार विकास बिश्नोई पीछे का माहौल दिखाया जाए, जैसे कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम वहाँ पर किए गए हैं, किस तरह की वहाँ पर स्थिति है और क्या कुछ इंतजाम वहाँ पर है। विकास बिश्नोई।
बिल्कुल अर्चना, मैं मेरे सहयोगी से कहना चाहूँगा कि जो पीछे हैं, क्योंकि पुलिस की व्यवस्था यहाँ ठीक ठाक की गई है, पाँच से छः पुलिसकर्मी यहाँ पर तैनात है, क्योंकि महिला वोटर्स भी ज़्यादा है यहाँ पर। अगर इस बूथ की बात करें तो महिला कांस्टेबल भी यहाँ पर तैनात की गई हैं। तीन से चार पुलिसकर्मियों का पहरा गेट के ऊपर है, जो मेन गेट है। तो बाउंड्री के अंदर किसी को भी अलाउड नहीं किया जा रहा है कि कोई भी फालतू का शख्स यहाँ पर पहुंचे। मीडिया कर्मियों के लिए भी खासा हिदायतें यहाँ पर जारी की गई है। डीपीआरओ की तरफ से लेटर जारी किया गया था, I cards जारी किए गए थे, उसके बाद एंट्री हुई है। लेकिन जो मेन गेट है जहाँ पर वोटिंग हो रही है, उस कमरे के अंदर, उस हॉल के अंदर किसी की भी एंट्री नहीं है सिवाय मतदाता के। अगर अधिकारियों की बात करें तो यहाँ पर तीन बड़े अधिकारी हैं जो पोलिंग ऑफिसर हैं वो मौजूद हैं। मजिस्ट्रेट, ड्यूटी मजिस्ट्रेट लगातार बीच बीच में आ रहे हैं। पुलिस की पेट्रोलिंग पार्टियां लगातार पहरा दे रही है। पूरे शहर के अंदर जितने भी वार्ड है वहां पर पुलिस की पेट्रोलिंग पार्टियां पहुंच रही है। तो किसी भी तरह की गड़बड़ ना हो और बिल्कुल सुचारू रूप से चुनाव चले, सुचारू रूप से मतदान हो, उसकी पूर्ण व्यवस्था की गई है अर्चना। और अभी फिलहाल जो माहौल है यहाँ पर आसपास वो बिल्कुल ठीक है, किसी भी तरह की यहाँ पर कोई गड़बड़ नहीं है और ना ही कोई संदिग्ध चीजें यहाँ पर आसपास नजर आ रही है।
जी, तो आपको बता दें जैसे कि हमारे संवाददाता से लगातार हमारी बात हो रही थी, hisar में भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया विकास बिश्नोई आपका तमाम जानकारी के लिए। तो आपको बता दें hisar का जैसे कि हमने माहौल देखा, अभी तक कोई भी ऐसी गड़बड़ी वहां पर नहीं हुई और पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, सुरक्षा बल तैनात की गई है, महिला कांस्टेबल भी वहां पर तैनात की गई है। हालाँकि उन्होंने ये बताया कि अभी मतदाता मतदान केंद्र में नहीं पहुंच पाए हैं, जिसका एक कारण तो ये रहा कि वहां पर थोड़ी ठंड ज्यादा होने की वजह से सुबह का समय है तो अभी तक मतदाता वहां नहीं पहुंचे। और दूसरा कारण ये भी है कि 204 बूथ बनाए गए हैं जिसमें पांच पांच सौ मतदाता रहेंगे तो उसको लेकर हो सकता है कि समय बढ़ते बढ़ते मतदाता भी मतदान केंद्र पर पहुंच जाए और अपने मतदान का इस्तेमाल प्रत्याशी मेयर के लिए किया जाए। और लगातार हमारे संवाददाता भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और पूरी जानकारी हमें दी जा रही है कि पोलिंग बूथ पर किस तरह के इंतजाम किए गए हैं। हालांकि प्रशासन का वहां पर एक बहुत अच्छी चीज देखने को मिली है कि प्रशासन के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, महिला कांस्टेबल भी तैनात की गई है और साथ में हमारे संवाददाता ने यह भी बताया कि वहां पर कोई जो मीडिया है उनको भी हिदायत दी गई है ताकि किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी ना हो, माहौल खराब ना हो और सही और सुचारू रूप से मतदान हो। तो आपको बता दें, हरियाणा में नगर निगम चुनाव सुबह साढ़े सात बजे से शुरू हो गए हैं और हर जगह प्रशासन की ओर से पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। चुनाव को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं ताकि किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना आए। हिसार में 200 वार्डों में 204 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं और सभी वार्डों में ड्यूटी मजिस्ट्रेट लगाए गए हैं। सभी वार्डों में ड्यूटी मजिस्ट्रेट लगाए गए हैं और सुरक्षा के मद्देनजर करीब 2000 जवान तैनात किए गए हैं प्रशासन की ओर से, ताकि किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी ना हो, कोई परेशानी ना आए और सुचारू रूप से मतदान किए जाए। रोहतक में दो सौ सत्तावन मतदान केंद्रों पर पुलिस की नजर रहेगी। आपको बता दें तो प्रशासन ने पुख्ता इंतजाम किए हैं और 135 बूथ पर भी प्रशासन के द्वारा जवान तैनात किए गए हैं। यमुनानगर में सैंतीस पोलिंग स्टेशन संवेदनशील, करनाल में छप्पन पोलिंग स्टेशन संवेदनशील, हिसार में उनहत्तर और करनाल, रोहतक, यमुनानगर की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। मतदान केंद्र की ये तस्वीरें हैं जहां पर मतदाता मतदान के लिए पहुंच चुके हैं और करनाल, रोहतक, यमुनानगर की ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। भीड़ जुटनी शुरू हो गई है। ठंड के समय में भी मतदाता मतदान केंद्र पर अपने मतदान के लिए पहुंचे हैं। तो हरियाणा नगर निगम चुनाव को लेकर हमने आपको जगह-जगह की तस्वीरें दिखाई हैं। मतदाता पहुंच चुके हैं और अपने मतदान का इस्तेमाल किया जा रहा है। 19 दिसंबर को फाइनल होगा कि आखिर जीत किसकी होगी।